पिछले तीन सालों से लगातार हम ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशंस पर वीडियोस बना रहे हैं जो कि प्ले स्टोर पर उपलब्ध हैं और व्यक्ति को पैन कार्ड, आधार कार्ड और केवल एक सेल्फी के बेस पर ही लोन देने का दावा करती हैं। उनमें एक ऐसी एप्लीकेशन तो नहीं है जो कि पूरे तरीके से आरबीआई ऑथराइज ना हो। पूरे तरीके से मल्टीपल ऐसी एप्लीकेशन है जो आरबीआई ऑथराइज नहीं है और कुछ ऐसी एप्लीकेशन है जो पूरे तरीके से आरबीआई ऑथराइज एनबीएफसी के तहत में मिलकर के लोन दे रही हैं। वो एप्लीकेशन व्यक्ति से कहती हैं कुछ और करती हैं कुछ। अभी रिसेंटली मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे ईमेल किया और ईमेल में बताया कि स्मार्ट कॉइन से लोन लिया, छियासी सौ रुपये का पैसा देने में सिर्फ तीन दिन की देरी हुई और तीन दिन के बाद में कॉल आती है, अगर तूने पैसा नहीं दिया तो मैं तेरे रेफरेंस नंबर पर कॉल करके कहूँगा कि भाई फलाना व्यक्ति पैसा नहीं दे रहा है और तू पैसा दे, अन्यथा हम तेरे साथ में ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, पता नहीं क्या क्या। लेकिन व्यक्ति के रेफरेंस नंबर पर कॉल ना जा करके उसकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करके उसको गालियां दी गई, उसको डराया गया, उसको धमकाया गया, उसकी जो कॉल हिस्ट्री है, जो लेटेस्ट कॉल डिटेल्स हैं उन पर कॉल की गई। जो जैसे मान लो आपने लेटेस्ट में किसी को कॉल किया है, मैक्सिमम कॉल उन्हीं पर की गई और ऐसी ऐसी बातें की गई, व्यक्ति पूरे तरीके से शर्मिंदा हो गया। हर व्यक्ति उससे पूछ रहा है कि भैया आपने लोन लिया है तो पेमेंट कर दो, भैया हमारे पास में कॉल आ रही है। मतलब उसको सामाजिक रूप से इन्होंने पूरे तरीके से प्रताड़ित कर दिया, बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया। आप में से कई सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो पूछते हैं कि सर ऐसी कोई मोबाइल loan app बताओ जो पूरे तरीके से आरबीआई से ऑथराइज हो और जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल ना करती हो, पूरी तरीके से लीगल वे में काम करती हो। अभी रिसेंटली मैं कुछ ऐसे यूट्यूबर्स की वीडियोस देख रहा था जो पूरे तरीके से आपको ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन सजेस्ट करते हैं जो कि पैन कार्ड, आधार कार्ड और केवल सेल्फी के बेस पर लोन प्रोवाइड करा दे। वो अक्सर कहते हैं कि लोन रिकवरी के टाइम पर कोई दिक्कत नहीं होगी, ये फलाना एप्लीकेशन बेस्ट है, ये बेस्ट है। देखिए कुछ भी बेस्ट नहीं है। आज की डेट में मैक्सिमम एप्लीकेशन ऐसी हैं जो रेफरेंस नंबर के नाम पर पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट लेकर के व्यक्ति को प्रताड़ित करती हैं अगर व्यक्ति भुगतान करने में देरी कर देता है। देखिए ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम्स व्यक्ति पर नहीं आती हैं, प्रॉब्लम्स किसी भी व्यक्ति पर आ सकती है। अगर कोई व्यक्ति लोन डिफॉल्ट करता है उसके ऊपर पूरे तरीके से पेनल्टीज लगाई जाएं, उसको पूरे तरीके से जो सिविल के तहत कार्रवाई बनती है वो कार्रवाई की जाए। लेकिन आज की डेट में इन लोगों ने गुंडा राज बना रखा है, लोगों को डराना, लोगों को धमकाना इनका पूरे तरीके से काम हो चुका है। अगर आप इनसे डरेंगे तो ये आपको इसी प्रकार से डराते रहेंगे। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपने पैन कार्ड, आधार कार्ड और केवल एक सेल्फी के बेस पर लोन लिया है और आपने अपने मोबाइल की कैमरा की परमिशन दे दी है, लोकेशन की परमिशन दे दी है, कॉन्टैक्ट की परमिशन दे दी है, प्राइवेसी की पूरी तरीके से इनके हाथ में दे दी है, जो चाहेंगे आपके फोन में कर सकते हैं। तो मेरा आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है, जितना हो सके ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से आप बच के रहें। हजार दो हजार के चक्कर में आप अपने सिविल की पूरे तरीके से धज्जियां उड़वा लेते हैं और फिर आप कहते हैं कि सर ऐसा ये एप्लीकेशन कैसे कर रही है, इसका क्या समाधान है। देखिए, आपको एक बात जाननी होगी, ये एप्लीकेशन के जो रिकवरी एजेंट होते हैं मैक्सिमम जो मेरे देखने में आया है वो थर्ड पार्टी होते हैं और थर्ड पार्टी रिकवरी एजेंट जो है वो किसी भी हद तक चले जाते हैं। महिलाओं की पूरे तरीके से डिसरिस्पेक्ट करते हैं, महिलाओं को पूरे तरीके से गालियां देते हैं, लोगों को मानसिक रूप से ये पूरे तरीके से प्रताड़ित कर देते हैं। इनका हजार दो हजार रुपए का लोन पूरे तरीके से किसी का दस हजार का हो जाता है, किसी का बारह हजार का हो सकता है, किसी का पंद्रह हजार का हो जाता है, किसी का कुछ हो जाता है। और ऐसे बहुत से दलाल आज की डेट में यूट्यूब पर बैठे हैं जो इनके पूरे तरीके से प्रमोटर हैं, इनके सपोर्टर हैं, देश की आम जनता को पूरे तरीके से इनके आदी बनाना चाहते हैं और व्यक्ति इनके आदी आज की डेट में बन चुके हैं। मेरे दोस्त, अगर जिंदगी में कुछ करना है आपको तो आपको अपनी व्यक्तिगत चीजों के लिए लोन की आवश्यकता पड़ रही है तो ये बहुत ज्यादा गलत है। अगर आप अच्छे तरीके से अर्न करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका जो जीवन है बेहतर चले, आपको फाइनेंशियली कोई दिक्कत ना हो, तो आप कम से कम अपनी इनकम में से 10% तो बचा के चलो और 10% का बेहतर जगह पर यूज करें, जिससे कि भविष्य में आपको किसी प्रकार से कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें काम आए। ये दो कौड़ी के लोन देने वाले हजार, दो हजार, तीन हजार एप्लीकेशंस वालों से आप बच के रहें। मेरे दोस्त, जिंदगी में अगर कुछ करना चाहते हो ना, लोन ट्रैप से बाहर निकल जाओ, क्योंकि ये लोन ट्रैप सबसे घटिया ट्रैप है। तो आपको ये बड़ी गलती नहीं करनी है, आपको इसके चक्कर में आकर के लोन नहीं लेना है कि वो एप्लीकेशन आरबीआई से ऑथराइज होगी तो बढ़िया होगी, वो एप्लीकेशन ऐसी होगी। कोई बढ़िया नहीं है भैया, कोई बढ़िया नहीं है। मुझे बता दो कौन सा सर्विस प्रोवाइडर दूध का धुला है जो कि पूरे तरीके से लोन दे रहा है और सही तरीके से दे रहा है। देश के अंदर इन लोगों ने गुंडा राज बना रखा है। हाँ, कानून प्रणाली थोड़ी मुझे तो लगती नहीं कि बेहतर है, कानूनी प्रक्रिया काफ़ी जटिल हो जाती है, काफ़ी प्रोसेस मतलब लेंथी हो जाता है एक आम व्यक्ति के लिए। तो आप इनके पचड़ों में ना पड़ें, आप इनसे बच के रहें। और जो व्यक्ति पूछते हैं कि कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट है, तो भैया कोई भी बेस्ट नहीं है मेरी नज़रों में तो। बाकी आपको क्या लगता है आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। आप मेरी बात से अगर सहमत हैं तो गाइज आप एक लाइक कर सकते हैं, सहमत नहीं है डिसलाइक कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं कमेंट के जरिए तो आप दे सकते हैं, बाकी ईमेल और ट्वीट के जरिए भी दे सकते हैं। मैं इसी प्रकार की आपके लिए वीडियोस लेकर के आता रहता हूं। आप अपनों को बचाइए, अपने परिवार को बचाइए और जो भी व्यक्ति लोन ट्रैप में पड़ रहे हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइए।